Hello guys, this is Mohit Airwar और आज का अपना टॉपिक है auditory defects. Auditory defects में अपन पढ़ने वाले हैं कौन कौन से तरह से डिफेक्ट होते हैं। इसके पहले मैंने बता दिया था आपको कि मिडल ईयर का क्या रोल होता है सुनने में, इनर ईयर का क्या होता है, मिडल ईयर किस तरह से इम्पीडेंस मैचिंग कर रहा था, ठीक है। यहाँ पे देखने वाले हैं auditory defects. अब auditory defects में देखेंगे कि देखो deafness किस किस तरह से हो सकती है, किस तरह से बहरापन आ सकता है। एक तो ये है कि जो वेव थी एक्सटर्नल ईयर से, एक्सटर्नल ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर, अगर यहाँ से यहाँ तक वेव नहीं पहुँच रही है, मतलब conduction में प्रॉब्लम है, ठीक है, तो इस वजह से क्या होता है, कंडक्टिव deafness. दूसरा क्या चीज़ हो सकती है, जो नर्व थी सेंसेशन ले जा रही थी, उस नर्व में कोई दिक्कत हो गई तो भी दिक्कत हो सकती है, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, नर्व deafness, ठीक है। तो अपन देखने वाले हैं कंडक्टिव deafness और nerve deafness. Conductive deafness, it is a type of deafness that occurs due to impairment in transmission of sound wave in external ear और मिडल ईयर। तो एक्सटर्नल ईयर और मिडल ईयर में साउंड वेव का अच्छे से नहीं हो पाया ट्रांसमिशन, इस वजह से क्या होती है, कंडक्टिव deafness होती है। कॉजेज क्या हो सकते हैं, obstructions of external auditory meatus with dry wax और फॉरेन बॉडीज। तो ऑब्स्ट्रक्शंस हो गया, आप इसमें किस तरह से होता है, तो इस डायग्राम में देखिए, इस डायग्राम में आपको क्या दिख रहा है, एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस। तो यहाँ पे अगर वैक्स जम गया बहुत सारा, तो इससे क्या होता है, साउंड वेव जो आ रही थी वो अच्छे से नहीं पहुँच पाएगी, इस वजह से क्या हो जाएगा, कंडक्टिव deafness हो जाएगी, ठीक है। Obstruction of external auditory meatus with dry wax और फॉरेन बॉडीज, या कोई भी कंकड़ अंकड़ घुस गया या कुछ भी हो गया। Thickening of tympanic membrane due to repeated middle ear infection. अब जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है उसमें अगर बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो क्या है, एपिथेलियल स्ट्रक्चर से भी बनी होती है, तो बार बार इन्फेक्शन से क्या होगा, उसमें सूजन आएगी और फिर वो मूव नहीं कर पाएगी। Perforation of tympanic membrane due to inequality of pressure presence either side, मतलब सॉरी यहाँ पे प्रेशर आएगा है, तो प्रेशर दोनों तरफ इक्वल नहीं है, इस वजह से भी क्या हो सकती है, deafness हो सकती है। परफोरेशन मतलब छेद हो जाना, या कोई जोर से कोई झटका लगा या थप्पड़ मारा किसी ने, तो इस वजह से परफोरेशन हो जाने की वजह से क्या होता है, deafness हो सकती है, कंडक्टिव deafness, ठीक है। ओटाइटिस मीडिया मतलब मिडल ईयर में कोई इन्फेक्शन हो गया या इन्फ्लामेशन हो रही है या कोई भी रिएक्शन हो रही है, इस वजह से भी कंडक्टिव deafness हो सकती है। ऑटोस्क्लेरोसिस मतलब जो अपन का स्टेपीज का फुट था वो अच्छे से मूव नहीं कर पा रहा है, ठीक है, मतलब जाम हो गया। कैलोसिस मतलब जाम हो गया, जो जॉइंट थे जो अपन के मेलियस, इनकस और स्टेपीज थे, इन दोनों के बीच का जो जॉइंट होगा, इनकस और स्टेपीज के बीच का, वो मूव ही नहीं कर रहा होगा, तो इस वजह से स्टेपीज मूव नहीं कर पा रही होगी, तो क्या होता है, ऑटोस्क्लेरोसिस की वजह से भी कंडक्टिव deafness आ जाती है। नर्व deafness, नर्व deafness मतलब it is the deafness caused by damage of any structure in cochlea. तो कॉकलिया में कोई स्ट्रक्चर का डैमेज हो गया। अब कॉकलिया में कौन कौन सी स्ट्रक्चर हो सकती हैं, एक तो हेयर सेल्स थी, यही सेंस कर रही थी, ठीक है।
ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई, ये मेन स्ट्रक्चर इसी के ये कंपोनेंट होते हैं। बेसिलर मेम्ब्रेन में कोई दिक्कत हो गई, या फिर कॉक्लियर डक्ट में कोई दिक्कत हो गई, या लीजन हो गया किसमें, पाथवे में, जो पाथवे ले जा रहा था साउंड वेव को, तो ये इतनी चीज़ों में अगर डिफेक्ट हो गया तो क्या हो जाती है, नर्व deafness हो जाती है। कॉज क्या हो सकते हैं इसके, कि कोई हेयर सेल्स में डिफेक्ट हो गया एंटीबायोटिक की वजह से। एंटीबायोटिक कौन कौन सी है, स्ट्रेप्टोमाइसिन या जेंटामाइसिन, तो इनकी वजह से क्या हो सकता है, डिजनरेशन हो सकता है हेयर सेल्स का और नर्व deafness हो जाएगी। Damage of cochlea by prolong exposure to loud nose noise, इसलिए ज़्यादा देर तक अपन को क्या साउंड ज़्यादा मस्त नहीं सुनना चाहिए, ठीक है। एक टाइम तक सुनो, तीन चार घंटे का कोई लगातार तेज़ साउंड सुन रहा है तो फिर डिफेक्ट हो सकता है कॉकलिया में। Tumour affecting eighth cranial nerve, तो देखो अगर इस वाले में ये नर्व थी तो यहाँ से एक नर्व ले जाती है, ये कॉकलिया था, यहाँ से कोई नर्व थी कॉकलिया नर्व, तो इसमें डिफेक्ट हो गया है, या फिर इस ये जो नर्व जा रही है इसके पाथवे में डिफेक्ट हो गया है, या फिर क्या हो गया है ट्यूमर, जो ट्यूमर यहाँ कहीं का ट्यूमर था वो इसको कंप्रेस कर रहा है, यहाँ कहीं ट्यूमर हो गया तो ये किसको कंप्रेस कर रहा है, तो भी क्या हो सकता है, डिफेक्ट हो सकता है, ठीक है। इस वाले डायग्राम में आप देख सकते हैं या तो हेयर सेल्स आउटर या इनर हेयर सेल्स में कोई दिक्कत हो गई है, बेस जो बेसिलर मेम्ब्रेन थी बेसिलर मेम्ब्रेन में कोई दिक्कत हो गई है, या फिर क्या ये कॉकलियर नर्व है इसमें कोई डिफेक्ट हो गया है, तो क्या हो सकते हैं, नर्व deafness आ सकती है, ठीक है।